नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। Jeevan Jyoti चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, माघ मास की कृष्ण पक्ष की षटतिला एकादशी व्रत के पारण के विषय में आइए जान लेते हैं। इस वीडियो में पारण का शुभ मुहूर्त जानेंगे और द्वादशी तिथि कब से प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, ये सब जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। दोस्तों, ekadashivrat को धारण करना जितना पुण्य को देने वाला बताया जाता है, उतना ही ekadashivrat के पारण का भी महत्व शास्त्रों में बताया जाता है। ekadashivrat का पारण यदि शुभ समय पर और उत्तम विधि से नहीं किया जाता है तो हमें ekadashivrat करने का संपूर्ण लाभ प्राप्त नहीं हो पाता है। इस वर्ष 2023 में जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि षटतिला एकादशी का व्रत 18 जनवरी दिन बुधवार को रखा जाएगा। इसका पारण होगा 19 जनवरी दिन गुरुवार को। द्वादशी तिथि प्रारंभ हो जा रही है 18 जनवरी बुधवार को शाम चार बजकर चार मिनट से और यह समाप्त होगी 19 जनवरी दिन गुरुवार को दोपहर एक बजकर अठारह मिनट पर। ये तो बात हो गई द्वादशी तिथि कब से कब तक है। अब आइए जान लेते हैं कि पारण का शुभ मुहूर्त क्या होने वाला है। ekadashivrat के पारण का जो नियम है दोस्तों, वह द्वादशी तिथि में सूर्योदय के बाद का पारण का नियम होता है। द्वादशी तिथि में जब सूर्योदय हो जाए तब आप पारण करें, लेकिन इसका शुभ मुहूर्त भी होता है जो कि इस वर्ष 19 जनवरी दिन गुरुवार को सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से लेकर दस बजकर दो मिनट तक रहने वाला है। इस दौरान आप ekadashivrat का पारण अवश्य कर लें। यदि आपको भोजन में देरी है, भोजन नहीं आप उस समय कर सकते हैं, तो एकादशी का व्रत का जो पारण होता है ये सबसे उत्तम तुलसी दल से इसका पारण करना सबसे उत्तम होता है। ekadashivrat समाप्त करने के बाद द्वादशी तिथि में अर्थात अगले दिन आप सुबह सवेरे उठकर स्नान आदि करके भगवान विष्णु जी की माँ लक्ष्मी जी के साथ पूजन अर्चन करें, उन्हें भोग लगाएं, उनकी आरती करें, धूप दीप पुष्प चंदन इत्यादि अर्पित करें। उसके बाद सबसे पहला कार्य आप ब्राह्मण को दान दें। ब्राह्मण को अन्नदान जरूर दें, दक्षिणा दें। यह माघ मास की षटतिला एकादशी है, इसलिए आप तिल का दान अवश्य करें। तिल दान ब्राह्मण को करने के बाद ही आप अपने व्रत का पारण करें, अर्थात व्रत को खोलें। सबसे उत्तम आप भगवान विष्णु जी को पूजा करते समय तुलसी दल एकादशी और द्वादशी दोनों तिथियों में अवश्य अर्पित करें। उसी जो भोग प्रसाद आपने अर्पित किया है, तुलसी दल अर्पित किया है, उसी प्रसाद को और उसी तुलसी दल को ग्रहण करके आप व्रत का पारण कर सकते हैं। उसके बाद आप जो भोजन करेंगे वह भोजन भी सात्विक भोजन होना चाहिए। कहने का अर्थ है उसमें लहसुन प्याज का प्रयोग बिल्कुल ना करें। दूसरी बात, पारण करते समय पहली बार जब आप भोजन कर रहे हैं तो चावल का प्रयोग बिल्कुल ना करें।
एकादशी पारण में भोजन में मूली, बैगन, साग, मसूर की दाल का प्रयोग बिल्कुल ना करें। अन्य चीजें आप खा सकते हैं। इस प्रकार आपका ekadashivrat संपूर्ण होता है और इसका संपूर्ण लाभ आपको प्राप्त होता है। तो दोस्तों, ekadashivrat की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। जिस शुभ मुहूर्त में मैंने बताया उसी मुहूर्त में आप व्रत का पारण अवश्य कर लें और दान करने के बाद आप तुरंत किसी पंडित, पुरोहित, ब्राह्मण को दान तुरंत भिजवा दें, उसे अपने घर में ज्यादा देर तक ना रखें। यदि हो सके तो पारण के दिन आप ब्राह्मण को भोजन अवश्य कराएं। चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो आपको उपयोगी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय या नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद। नमः शिवाय।